दोस्तों, राजस्थान के जोधपुर के भूंगरा गांव में जो गैस त्रासदी हुई है, उस मामले में अभी एक ऐसा अपडेट है कि मैं कैसे सुनाऊं। उस अपडेट को सुनाने से पहले मेरी जुबान लड़खड़ा रही है। आप सब जानते हैं कि भूंगरा गांव में एक घर में शादी थी और वहां पर एक गैस सिलेंडर में गैस रिसाव हो गया और उसके बाद एक इतना बड़ा विस्फोट हुआ कि उस हादसे में मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। और अगर आज की ताजा अपडेट की बात करें तो उस हादसे में अब तक 22 लोगों की मौत हो चुकी है। और सबसे दुखद खबर यह है कि जिस दूल्हे की शादी थी सुरेंद्र सिंह, उसके माता-पिता की और सगे दो भतीजों की भी इस हादसे में मौत हो चुकी है। और अब तक ऐसा बताया जा रहा है कि 25 से अधिक लोग जोधपुर के एक अस्पताल में भर्ती है। हालांकि भर्ती मरीजों के उपचार के लिए जयपुर एसएमएस से मेडिकल डॉक्टरों की टीम बुलाई गई है। लगातार सरकार और तमाम लोग उन लोगों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन यह हादसा इतना बड़ा था कि लगातार ये मौत का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। जो दूल्हा सुरेंद्र सिंह हैं, उनके बड़े भाई सांग सिंह, जिनके दो बेटे ही थे और दोनों बेटों की डेथ हो गई है और सांग सिंह की पत्नी अभी भी अस्पताल में भर्ती है। सुरेंद्र सिंह दूल्हे के पिता सगत सिंह और उनकी माता की मौत हो चुकी है इस हादसे में और अब तक इस हादसे में करीब 22 लोगों की मौत हो चुकी है, जिसमें एक फोटोग्राफर है और एक नाई है जो दूल्हे को तैयार करवाने के लिए आया था, तैयार करने के लिए आया था, उसकी भी मौत हो चुकी है। इसके अलावा तमाम लोग जो वहां पर शादी में थे वो अस्पताल में अभी भर्ती है। इन दो लोगों के अलावा जो 20 लोगों की मौत हुई है वो सभी लोग दूल्हे के रिश्तेदार हैं, कोई नजदीकी रिश्तेदार हैं, कोई दूर के रिश्तेदार हैं। और ऐसा बताया जा रहा है कि दूल्हे का जो मौसेरा भाई है, जिसका भी नाम सुरेंद्र सिंह था, उसकी मौत परसों हो चुकी थी और उसी सुरेंद्र सिंह की बहन की आज मौत हो चुकी है और उसके एक बेटे की भी मौत हो चुकी है। लगातार जो ये हादसे हादसे में लोगों की जो मरने की संख्या बढ़ती जा रही है, इसके बाद से पूरे राजस्थान ही नहीं बल्कि देश भर में शोक की लहर है और ये मौत का जो आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है, ये अपने आप में दुखद खबर है। हालांकि इस हादसे के बाद तमाम लोग जो हैं, इस परिवार, पीड़ित परिवार जो अलग-अलग परिवार हैं, उनकी मदद के लिए आगे आ रहे हैं, उनका सहयोग कर रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से इन लोगों की मौतें हो रही हैं, ये कमी कोई पूरी नहीं कर सकता। और लगातार जो झुलसे हुए लोग हैं, जिनकी संख्या अभी 25 से अधिक बताई जा रही है, वो भी गंभीर बताए जा रहे हैं। हालांकि कुछ लोग धीरे-धीरे रिकवर भी हो रहे हैं, लेकिन कई लोग ऐसे हैं जिनकी स्थितियां लगातार बिगड़ती जा रही है। इस हादसे को लेकर जो तमाम उनके परिवारों के सदस्य हैं, जो आग से, आगजनी से बच्चे हैं, उनको समझ में नहीं आ रहा है कि हम अब क्या करें, क्योंकि रोजाना किसी न किसी के मौत की खबर आती रहती है। पहले दिन जिस दिन ये 8 दिसंबर को हादसा हुआ था, उस दिन महज एक बच्चे की मौत हुई थी, लेकिन उसके बाद से 6, फिर 12, फिर 18 और आज ये मौत का आंकड़ा 22 पहुंच चुका है। और हर कोई व्यक्ति इस हादसे के बाद दुख जता रहा है, शोक प्रकट कर रहा है।
ऐसा इसलिए क्योंकि तकरीबन तकरीबन 20 से अधिक ऐसे परिवार हैं जो इस हादसे के शिकार हुए हैं और 20 से अधिक परिवारों के सदस्यों में सदस्य जो हैं वो इस हादसे में अपनी जान गंवा चुके हैं। हर कोई व्यक्ति इस हादसे के बाद दुख प्रकट कर रहा है, लेकिन इस हादसे के बाद हम सबको एक सबक लेने की ज़रूरत है, इस हादसे के कारणों का पता लगाने की ज़रूरत है कि आखिर ये हादसा क्यों हुआ है और आगे भविष्य में इस हादसों से कैसे बचा जा सके।